नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। क्या अब लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास अध्यक्ष चिराग पासवान को भारतीय जनता पार्टी साइड करने वाली है और राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी अध्यक्ष पशुपति पारस को अब तरजीह दी जा रही है? दरअसल पशुपति पारस और चिराग पासवान जो दो नाव में सवार हैं, अब भारतीय जनता पार्टी के लिए कड़ी चुनौतियां पेश कर रहे हैं। जहां पशुपति पारस लोकसभा चुनाव में सीटों की मांगों को लेकर केंद्रीय मंत्री पद से इस्तीफा दे देते हैं, तो वही पशुपति पारस विधानसभा चुनाव से पहले दो सौ तिरालीस विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान करते हैं। और इसी बीच में देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी के तहत अभी तक कोई बड़ा कदम उठाया नहीं गया था, लेकिन बीते दिनों उठाया गया ये बड़ा कदम पशुपति पारस की नाराजगी को दूर करने के लिए सही माना जा रहा है। बिहार में चार विधानसभा सीटों पर उपचुनाव है, जिसमें से अगर हम बात करें तो पशुपति पारस की भूमिका भी अहम मानी जा रही है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी के लिए जरूरी है कि पशुपति पारस को मना लिया जाए। इस बीच में चिराग पासवान भारतीय जनता पार्टी के लिए गले की फांस बनते हुए नजर आए। कई ऐसे मौके सामने आए जहां चिराग पासवान ने भारतीय जनता पार्टी को खुली चुनौतियां दे दी और खुली चुनौतियों के चलते भारतीय जनता पार्टी को उनके आगे झुकना भी पड़ा। बिहार में विशेष राज्य के दर्जे की मांग को लेकर चिराग पासवान ने nitish kumar का साथ दिया। बिहार में पासवान समाज को हक दिलाने के लिए अपनी ही सरकार के खिलाफ उतरे। पासवान समाज के अलावा सुप्रीम कोर्ट का फैसला आरक्षण को लेकर यहां पर चिराग पासवान के लिए सही साबित नहीं हुआ। चिराग पासवान ने इस फैसले का भी विरोध कर दिया। लेटरल एंट्री को लेकर भी चिराग पासवान ने अपनी ही सरकार को घेरा और देखने को ये मिला कि विज्ञापनों को लेकर यहां पर मामले को हटाया गया। केंद्र सरकार के लिए चुनौतियां चिराग पासवान बने। अभी से चिराग पासवान को साइड कर पशुपति पारस से मुलाकात करते हुए नजर आए प्रदेश अध्यक्ष यहां पर दिलीप जायसवाल, जो सम्राट चौधरी की जगह बनाए गए हैं। हाल ही में यहां पर प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए दिलीप जायसवाल ने पटना में लोजपा कार्यालय में जाकर, यहां पर राष्ट्रीय लोजपा की बात करें तो, अ, कार्यालय में जाकर लगभग साठ मिनट तक पशुपति पारस से मुलाकात की। मुलाकात के मायने निकाले जा रहे हैं कि जिस तरीके से राजद के एक बड़े दिग्गज नेता ने यहाँ पर श्याम रजक की बात करें पार्टी छोड़ दी है, इसके बाद अटकलें लगाई जा रही हैं कहीं पशुपति पारस का ये दबाव भारतीय जनता पार्टी पर भारी ना पड़ जाए, इसलिए दिलीप जायसवाल के जरिए उन्हें मनाने की कोशिश की जा रही है। और बिहार में चार विधानसभा सीटों में से तरारी विधानसभा सीट पर भी चुनाव है, जिसमें से सीपीआई के तहत यहाँ पर विधायक हैं, लेकिन देखा जाए तो यहाँ पर अभी सीट खाली हो जाती है।
और यहाँ पर राष्ट्रीय लोजपा की बात करें जो पशुपति पारस की है, उनके पूर्व विधायक सुनील पांडे हाल ही में पशुपति पारस का साथ छोड़कर बीजेपी का दामन थामने लगे और इसके बाद नाराजगी चरम पर पहुंच गई पशुपति पारस की। एक तो सीटें नहीं दी लोकसभा चुनाव में, उनके विधायक भी जो पूर्व हैं वो भारतीय जनता पार्टी में जा रहे हैं, तो बगावत ना हो जाए इसलिए दिलीप जायसवाल के जरिए पशुपति पारस की नाराजगी को दूर किया जा रहा है। लेकिन क्या चिराग पासवान को अब भारतीय जनता पार्टी साइड करेगी या चिराग पासवान खुद ही भारतीय जनता पार्टी से अलग हटते हुए नजर आएंगे? इस पूरे मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय है, अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।